साथियों, कभी आपने किसी की लॉटरी खुलते देखा है? देखा या नहीं देखा? आज आपकी लॉटरी खुलने वाली है। कैसे खुलेगी? 90% जो प्लॉट होते हैं घूमे हुए होते हैं, अपनी दिशाओं पर सीधे नहीं होते। कार्डिनल डायरेक्शंस उत्तर, पूरब, दक्षिण, पश्चिम, ये जो है जितनी भी दिशाएं होती हैं ये सीधी सीधी बहुत कम प्लॉट पे होती हैं। और मेरे पास जो सवाल आते हैं कहते हैं सर बता तो आपने पूरा दिया, वीडियो भी हमने पूरी देख ली, लेकिन ऊपर से उतर गया, सिर के ऊपर से निकल गया, क्योंकि हमारा प्लॉट तो घुमा हुआ है, राइट गया हुआ है, लेफ्ट गया हुआ है, इधर घुमा उधर घुमा, सर ये तो पता ही नहीं चला मैं मेन गेट कहाँ पर बनाऊँ, मेन डोर क्या बनाऊँ, कहाँ पर बनाऊँ, इतना तो बता दो सर, अगर प्लॉट घुमा हो तो कहाँ बनाऊँ मैं। 90% लोगों की तो समस्या हल कर दो, इसलिए कह रहा हूँ आज मैं आपकी समस्या हल करने वाला हूँ। और अगर आपका प्लॉट घुमा हुआ है तो आज लॉटरी खुलने वाली है। आज आपको वो फार्मूला बताऊंगा, कोई झंझट नहीं, कोई लंबी कैलकुलेशन नहीं, कोई चक्कर में नहीं पड़ना, आसान तरीका। जाना चाहते हैं तो चलिए इस वीडियो पर आखिर तक आज आपसे मैं अंदर की बात शेयर करूंगा।
अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त सेलिब्रिटी Vastu Consultant, वास्तुशास्त्र के एनसाइक्लोपीडिया Dr Anand Bhardwaj.
साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे इस खास कार्यक्रम में और नमस्कार। मैं हूं Dr Anand Bhardwaj. आज आपसे शेयर करने वाला हूं मेन गेट और मेन डोर के बारे में। आइए लेके चलता हूं मैं आपको मेन डोर और मेन गेट में। तब जब आपके घर की दिशाएं घूमी हुई हैं या आपका घर घूमा हुआ है, वही लेके चलूंगा। देखिए, घूमी हुई दिशा में मेन डोर और मेन गेट ये नहीं कोई बताएगा आपको, ये मिलना ही बहुत मुश्किल है। मैंने समझाने की कोशिश की है, तरह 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 से मैंने समझाने की कोशिश करी है, लेकिन इस बोर्ड पर समझाने का मौका मिल रहा है मुझे, तो मैं आपसे शेयर करूंगा। होते क्या है, देखिए सबसे पहले तो आप देखिए, ये जो है ना, ये है हमारा, ये सामने आप देख रहे हैं, ये है हमारा मेन गेट। किसी के घर के अंदर मेन गेट और मेन डोर, पुराने टाइम में तो क्या हुआ करता था, एक मेन गेट ही हुआ करता था, ड्योढ़ी होती थी, वहीं बड़े बूढ़े बैठते थे, हुक्का पानी जिनका चलता था, मेहमान वहीं पर आया करते थे, वहीं बैठा करते थे। लेकिन समय के साथ साथ जो है बिल्डिंग बनाने का तरीका बदलता चला गया, हम लोग मॉडर्न होते चले गए, एक से एक बढ़िया बिल्डिंग बननी शुरू हो गई। साथियों ये देखिए, ये आपके सामने एक मेन गेट। ये मेन गेट क्या होता है कि बाहर हमारा बाउंड्री वॉल में लगा हुआ होता है, इसको कहते हैं हम मुख्य द्वार। ये हमारा जो है, ये हमारा मेन गेट है, ठीक है, ये मेन गेट।
अब ये मेन गेट का मतलब होता है बाउंड्री वॉल में। इसके बाद एक देखिए ये वाला हमारा मेन डोर है, ये जो सामने देख रहे हैं आप, ये हमारा जो है मेन डोर है, ये अंदर का दरवाज़ा है। एक मेन डोर और एक मेन गेट। मेन गेट होता है बाउंड्री वॉल पे, मेन डोर होता है हमेशा अंदर घर के अंदर जाने के लिए। हो सकता है आपके पास मेन गेट और मेन डोर दोनों हो, हो सकता है दोनों में से एक ही हो, कोई अंतर नहीं पड़ता। अब लोग कहते हैं कि सर जो बाउंड्री वॉल में हमारा मेन गेट लगता है क्या उस पर वास्तु लागू होता है, या हमारा जो मेन डोर होता है उस पर वास्तु लागू होता है। एक बात ध्यान से सुन लो हमेशा के लिए, वास्तु लागू होता है अगर गेट पर लागू होता है तो चाहे बाहर आपका बाउंड्री वॉल पर हो या चाहे आपके घर के अंदर हो, दोनों के ऊपर लागू होता है बिल्कुल बराबर होके। अब इनको अप्लाई कैसे करेंगे? अप्लाई करने का तरीका मैं आपसे शेयर करता हूँ। ये देखिए, ये भी देखना, ये भी एक मेन डोर मेन और मेन गेट एक साथ में है। इसके देखिए दो पल्ले हैं, एक पल्ला इसका ये है, दूसरा पल्ला ये है। बहुत अच्छे होते हैं अगर आप जो है मेन डोर या मेन गेट अगर बनाते हैं अपना, वो दो पल्ले का मेन गेट तो दो पल्ले का होना ही चाहिए जो आपका बाउंड्री वाले बनता है। उससे गाड़ी में डलाते हैं, सामान डलाते हैं बहुत बार हम। अब आता है सवाल उस वो कि हम इसको जो है कैसे इनके बारे में हम बात करेंगे। देखिए अब अगले जो पाँच मिनट हैं ये आपके लिए बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होने वाले हैं, बहुत ज़्यादा आपकी ज़िंदगी में काम आने वाले हैं। याद करेंगे भारद्वाज जी ने एक तरीका बताया था, फार्मूला। देखिए आपने क्या देखा है अब तक, आपने ये देखा है कि कोई भी जगह जो होती है आमतौर पर इसकी जो दिशाएं बनाते हैं, उपदिशाएं बनाते हैं, वो कुछ इस तरह से होती हैं, नॉर्मली ऐसे होती हैं। अब क्या हुआ है, यहाँ पर देखिए ऊपर उत्तर दिशा हो जाती है, इधर हमारी पूरब हो गई, इधर दक्षिण हो गई, यहाँ पे हमारी हो जाती है पश्चिम दिशा। अब देखिए इसमें जो मेन गेट बनाते हैं, मैं आपको बहुत दिन से समझा रहा हूं और आपने बहुत सारी बुक्स भी देखी हैं, आपको ऐसी फिगर मिलती है, यही और यही, इसके अलावा और कोई तरीका नहीं है। वैदिक वास्तुशास्त्र में कोई अपना नया तरीका बना ले तो उसकी मर्जी। इसमें जो मेन गेट बनता है, मुख्य द्वार जब बनता है, उसमें कैलकुलेशन की जाती है, इतना हो गया उसको इतने से डिवाइड करो, इतने से भाग करो, इतने से वो करो, उसके बाद में आपका ये शेष आएगा और ये आएगा। साथियों बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन हो जाती है। फिर क्या होता है, आप सोचते हैं कि कंसल्टेंट के बिना कैसे बनाएंगे अपने गेट को। बहुत आसान तरीका, कुछ मुश्किल नहीं है। आप चाहे बाउंड्री अपनी बाउंड्री वॉल का गेट बना रहे हैं या अंदर का बना रहे हैं, आपको पता अगर उत्तरमुखी आपका अगर भवन बन जाता है, अगर आपका प्लॉट होता है, तो उत्तर मुखी में आपको जो मेन डोर बनाना होता है उत्तर उत्तर पश्चिम के बीच में से कहीं से आता है। <coughs> या फिर ये कह लें कि अगर हम नौ बराबर भाग करते हैं किसी भी प्लॉट के उत्तर दिशा के, तो उसके जो है उस उत्तर दिशा वाले जो नौ नौ हिस्से आपने किए, उस नौ हिस्से वाले के जो जो हिस्से बनेंगे वो आपके आ, जो आपका गेट बनेगा वो आपका बनेगा कुछ इस प्रकार से।
ये देखिए, इसमें जो है नाइन ग्रिड बना रखे हैं हमने, हमने नाइन ग्रिड बना रखे हैं यहाँ पर। और इस नाइन ग्रिड में भी आपको बताता हूँ, इसके जो हमारे ग्रिड बनेंगे, ये हमारा जो ग्रिड है नंबर वन, ये हमारा देखिए one two three four five six seven eight nine, ठीक है। इसमें अगर आपका गेट आएगा, हमने कहा था कि दो हिस्से छोड़ दिया करो, ये जो पहले दो हिस्से होते हैं इनको छोड़ देते हैं, इसके बाद ये दोनों के दोनों यहाँ पर आपका मेन गेट बन सकता है आराम से, ये दोनों के दोनों बहुत अच्छे पार्ट्स होते हैं। इसी तरह से क्या होता है, ये हमारा पूरब हो जाता है और ये हमारा उत्तर पूरब हो जाता है। उत्तर पूरब और पूरब के बीच में अगर आप इसके जैसे देखते हैं तो आपके पास ये जो है एंट्री आपकी बहुत अच्छी बनती है, शास्त्रों के हिसाब से बहुत अच्छी एंट्री बन जाती है। इसी तरह से अगर दक्षिण में बनाते हैं तो दक्षिण में भी आपकी एंट्री यहाँ पर बन सकती है आराम से, बहुत अच्छी। ये आपको पता है, अगर पश्चिम में बनाते हैं तो पश्चिम के मध्य में या थोड़ी सी इसके साथ लगती हो सकती है। बहुत पुराना सिद्धांत हर बुक में हर पुस्तक में आपको मिल जाएगा, कोई नई बात भारद्वाज जी ने बताई नहीं, ठीक। अब आते हैं हम उस प्लॉट के। अच्छा, इसके बाद यहाँ बता दूँ चलते एक, एक बार चलने से पहले कि अगर इसके अंदर आपने अपना, ये तो हमारा बाउंड्री वॉल होगी जो हमारे चारों तरफ की बनी है। अगर हमारा प्लॉट मान लेता हूँ चौरस है, मान लिया हमारा स्क्वायर है, रेक्टेंगुलर है, कि, है, किसी भी शेप के अंदर है, अगर ये प्लॉट ऐसा भी होगा तब भी सिद्धांत वही रहेंगे साथियों, सिद्धांत नहीं बदला करते कभी भी, सिद्धांत वही रहते हैं। इस तरह से अगर आपका जो है प्लॉट मान लेता हूँ मैं कि आपका जो प्लॉट है ये ऐसे है और उसके बीच में आपने अगर अपना भवन बनाया, सपोज कि आपका जो भवन बनता है वो एग्जाम्पल लेता हूँ मैं। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि आपने क्या किया था। हमने ये किया था कि ये जो नाइन ग्रिड वाला सिस्टम था, इस नाइन ग्रिड पर हमने आपको बताया था अभी कि इसके जो बनेंगे गेट ऐसे बनेंगे। अब देखिए आपने मुख्य द्वार तो बना दिया, बहुत अच्छी बात है, आपका मुख्य द्वार बिल्कुल ठीक बन गया। आपने मुख्य द्वार जो बनाया आपने यहाँ पर बना दिया, एक ये बन गए, ये आपके मुख्य द्वार बन गए, बहुत अच्छे बन गए। इसके बाद मैंने आपको बताया था यहाँ तक कि इसमें जो है आपके मेन डोर बहुत अच्छे बन जाते हैं, राइट, ये हो गया। लेकिन अगर इसके बीच में आपका अपना मकान बना रहे हैं, आपका भवन बन रहा है, मैं उदाहरण लेता हूँ कि उदाहरण के लिए अगर आपका भवन यहाँ पर बना रहे हैं, पूरे में नहीं बन रहा, मान लेता हूँ ये आपका भवन बन रहा है इतने में, फिर आपने क्या करना है, इसके सामने गेट नहीं आएगा, इसके सामने यहाँ पर गेट नहीं आएगा, ये ध्यान कर लेना, इसके सामने नहीं आएगा। फिर आप ये जो आपका हिस्सा बनेगा इसके आपने नौ हिस्से बराबर कर लेने हैं, ठीक है। इसी तरह से नाइन हिस्से हिस्से यहाँ पर बराबर करेंगे, इसी तरह से नौ हिस्से यहाँ बराबर करेंगे। करने के बाद में वो जो मैंने आपसे कहा था कि सेकंड और थर्ड से आपने एंट्री करनी है, और दो छोड़ने के बाद थर्ड एंड फोर्थ से, ये थर्ड फोर्थ से एंट्री करनी है, थर्ड फोर्थ से एंट्री करनी है, थर्ड फोर्थ से एंट्री करनी है। मेरे हिसाब से मैंने आपको बड़ी काम की बात बता दी।
पूरे प्लॉट में अगर आपने वास्तु करना है, पूरे प्लॉट का गेट वास्तु से बनेगा। उसके बाद जब आपकी बिल्डिंग बनेगी, आप छोटी बना रहे हैं, बहुत बड़ी बना रहे हैं, बड़ी बना रहे हैं, पूरे में बना रहे हैं, उसके फिर से आपने नौ हिस्से करने हैं, इसमें कोई भी शक आपको नहीं रहेगा आज के बाद। अब मैं आता हूँ उसके बाद भूमि दिशाओं में अगर दिशाएं घूम जाती हैं तब आप क्या करेंगे, इस पर आता हूँ। अगर दिशाएं आपकी घूम जाएं बाई चांस तब क्या होगा, ये तो चलो मैंने बता दिया, बहुत सिंपल था। अब इसके बाद अगर दिशाएं घूमती हैं तो एक शब्द मेरा याद रखना आनंद भारद्वाज जी का, एक शब्द मेरा याद रखना जिंदगी भर। वो शब्द क्या है? गुरु मंत्र है ये मेरा गुरु मंत्र। एक शब्द याद रखना, थोड़ा सा, ठीक है, थोड़ा सा ये याद रखना और आपकी ज़िंदगी बहुत बढ़िया हो जाएगी। चाहे वास्तु करते हैं नहीं करते, कंसल्टेंट है या नहीं है, अपना घर बना रहे हैं, कुछ भी बना रहे हैं, थोड़ा सा एक वर्ड याद करना, थोड़ा सा, देखो कितना बढ़िया हो जाएगा। थोड़ा सा से आपकी ज़िंदगी बदलने वाली है। आपका नॉर्थ यहाँ पर नहीं आया और ऐसे तो मकान मिलेंगे नहीं आपको, तो ऐसे प्लॉट कहाँ मिलेंगे? मैंने बोला दस परसेंट भी नहीं है, शायद पाँच परसेंट भी ना हो। अब आपका प्लॉट क्या हुआ, आपका उत्तर दिशा यहाँ पर आ जाती है मान लिया। अब जब उत्तर दिशा यहाँ पर आ जाती है तो आपने क्या देखा था, पहले आपने उत्तर के थोड़ा सा लेफ्ट में आपने गेट बनाए थे, उत्तर दिशा के थोड़े से लेफ्ट में आपने गेट बनाए थे। अब यहाँ पर भी आपका जब ये आ जाएगा तो आपका जो गेट बनेगा वो फिर थोड़ा सा यहाँ पर आएगा, और जब उत्तर दिशा यहाँ पर आएगी तो नेचुरली सीधी सी बात है कि आपका जो पूरब दिशा यहाँ पर आ जाएगी। जब पूरब दिशा यहाँ पर आएगी तो आपका थोड़ा सा यहाँ बनता है और थोड़ा सा यहाँ बनता है, जहाँ पर चाहे आप गेट बना सकते हैं आराम से। इसका मतलब पूरब दिशा से थोड़ा सा उधर, उत्तर दिशा से थोड़ा सा उधर। अब उसके बाद में प्लॉट आपका कितना भी घूम जाए, देखिए बड़ा एग्जाम्पल दिखा रहा हूँ मैं आपको। अब मान लेता हूँ यहाँ पर आपका उत्तर आ गया, यहाँ पर आपका पूरब आ जाता है, मान लेता हूँ ये हमारा पूरब आ गया, राइट। यहाँ गेट बनाना है तो मैंने आपसे कहा था कि थोड़ा सा ये याद रखना, थोड़ा सा नॉर्थ का थोड़ा सा हमें जगह नहीं है, पड़ोसी का घर है, इधर भी इधर किसी घर है। आप क्या करेंगे, अगर आपका रास्ता ऊपर है तो इसका जो पूरब का थोड़ा सा बनेगा वो बड़ी सीधी सी बात है, यहाँ पर आपकी एंट्रेंस बन जाएगी। कहने का मतलब वहाँ पर आपने देखा था उस केस में अगर यहाँ पे उत्तर नहीं है, यहाँ पे अगर हमारा उत्तर पूरा बन जाता है, मान लिया ईशान बन जाता है यहाँ पर हमारा, तो आपने ये देखा था ईशान और पूरब के दोनों के बीच में आपने सीखा था अभी थोड़ी देर पहले कि वहाँ पर आपका मेन गेट होना चाहिए था, बन जाएगा। इधर आपके पास कोई संभावना नहीं है। इसके बाद आते हैं दक्षिण में, अगर ऐसे बनता है, मान लिया साउथ आपका यहाँ पर आ जाता है, दक्षिण दिशा यहाँ पर आ जाती है, राइट। अगर दक्षिण दिशा यहाँ पर आ जाती है, मैंने आपको याद करवाया थोड़ा सा, एक शब्द याद करवाया थोड़ा सा, दक्षिण की जो दिशा बनती है इसके थोड़ा सा आपका जो है अगर जाएंगे तो लेफ्ट में बन जाएगा। अगर रोड यहाँ पर बनी हुई है तो बिल्कुल कोने में चला जाएगा। सेंटर से जब साउथ, यहाँ से साउथ को हटा देते हैं, मिटा देते हैं, दिशा यहाँ पर है ही नहीं है वाली, ठीक है। जब सेंटर से हट के दक्षिण हमारा थोड़ा सा उधर गया तो हमारा जो ये एंट्रेंस थी वो भी थोड़ा सा उधर चला गया बड़े आराम से। और अगर ये दक्षिण दिशा या पूरब दिशा कोई भी दिशा मान लेता हूँ उधर लेफ्ट में नहीं घूमी, एक और एग्जांपल लेता हूँ मैं, ये सब दिशाएं हमारी घूम जाती हैं। मान लिया इसको तो कलो, इनको तो कट कर देते हैं। मान लिया उत्तर दिशा आपकी यहाँ पर आ गई, रैंडम ले रहा हूँ, कोई भी केस हो सकता है, आपकी उत्तर पूरब दिशाएं कोई भी कहीं घूम सकती हैं। तो आपने क्या पढ़ा था कि उत्तर से थोड़ा सा लेफ्ट में, उत्तर से थोड़ा सा लेफ्ट में क्या होगा, फिर आपकी जो एंट्रेंस बनेगी उत्तर दिशा के सेंटर से थोड़ा सा लेफ्ट में आ गया। और जब उत्तर यहाँ पर आएगा तो सीधी सी बात है आपका जो है पूरब दिशा यहाँ आ जाएगी। अगर पूरब में गेट बनाना है तो यहाँ से आ जाएगा। अगर दक्षिण दिशा में आपकी बनती है, अगर नॉर्थ वहाँ पर आएगा तो सॉरी यहाँ पर जो है आपका आएगा वेस्ट, यहाँ पर आपका पश्चिम दिशा आ जाएगी, तो आपकी एंट्रेंस यहाँ से बन जाएगी। और जो दक्षिण दिशा आपकी बनेगी वो साउथ यहाँ पर आएगा, तो साउथ से आपने देखा है थोड़ा सा इधर आएगा। यही सिद्धांत, बिल्कुल यही सिद्धांत आपने घर पे लागू करना है। अगर आप घर बना रहे हैं, इसके अंदर कोई भी अपना आपने हाउस बनाया मान लिया, तो अब देखिए मान लेता हूं कि घर आपका यहाँ पर बना, ये बिल्डिंग आपने बना ली अपनी, ठीक है, इस पर भी वही लागू होगा जो रूल वहाँ पर था। तो इसमें क्या हुआ, जैसे यहाँ पर प्लॉट में नॉर्थ यहाँ पर आया तो इसमें भी जो नॉर्थ आएगा हमारा उत्तर दिशा यहाँ पर आएगी, पूरब दिशा हमारी ऑटोमेटिकली जब नॉर्थ यहाँ पर इससे इधर आएगी तो हमारा जो है पूरब दिशा हमारी इससे इतनी आ जाएगी, दक्षिण दिशा यहाँ पर आ जाएगी। अब क्या करेंगे, थोड़ा सा मैंने कहा था ना आपसे कि थोड़ा सा याद रखना, बस एक वर्ड, आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। नॉर्थ से थोड़ा सा इधर हमने एंट्रेंस कर ली, बड़ी अच्छी देखो एंट्रेंस बन जाएगी। नॉर्थ से थोड़ा सा इधर कितना बढ़िया बन गया, ईस्ट से थोड़ा सा इधर हमारे घर की एंट्रेंस बन जाएगी, मतलब ये हमारी बिल्डिंग की बन रही है। साउथ से थोड़ा सा इधर, ये देखो, ये जितना भी आप देख रहे हैं ये सब के सब आपका जो है थोड़ा सा सिद्धांत है। ये एंट्री अच्छी बनी, ये अच्छी एंट्री बनी, जैसे जैसे दिशाएं घूम रही हैं साथियों, जैसे जैसे दिशाएं घूम रही हैं वैसे वैसे आपको काम करने का मज़ा आ रहा है। घूमने दो, कोई बात नहीं, राइट जाता है लेफ्ट जाता है। यही तो समस्या आपके सामने आई थी ना, अपने दिल से पूछना कि हाँ भारद्वाज जी यही समस्या आई थी। और अगर आप अकेले बैठे हैं या साथ में कोई भी है, इस समय मेरा वीडियो देख रहा है और आपको मज़ा आ गया और आपकी लॉटरी वाकई में खुल गई है, तो साथियों एक बार क्लैपिंग कर देना अकेले बैठे बैठे। घर वाले पूछें क्या हुआ तो कहना भारद्वाज जी ने बड़ा ज़बरदस्त फार्मूला बता दिया आज हमें, लॉटरी खोल दी। साथियों यही तो विशेषता है मेरी। मेन गेट और मेन डोर दोनों के लिए आपका काम बहुत आसान, आज के बाद कोई उलझन आपको नहीं। जो बड़े बड़े वास्तु वाले हैं, जो कैलकुलेट कर रहे हैं, बैठ के गुणा कर रहे हैं, भाग कर रहे हैं, उससे वो कर रहे हैं, नाइन से डिवाइड करने के बाद बता रहे हैं यहाँ से आएगा, सब के सब रह गए पीछे और आप उनसे आगे निकल गए आज। क्यों? क्योंकि आखिर घूम फिर के वो कैलकुलेशन करने के बाद आधा घंटा खराब करके कैलकुलेट रहने के बाद आपने यही तो करना है। जब वो करना है तो ये थोड़ा सा वाला फार्मूला याद करो ना भारद्वाज जी का, बहुत काम आएगा आपके, ज़िंदगी भर काम आएगा। अगर आपको इसमें बहुत अच्छा लगा, मज़ा आया, वाकई में आपने आज क्लैपिंग करी है बैठ के अकेले में, तो साथियों सब्सक्राइब करना तो बनता है। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया था चैनल को, इतना बढ़िया चैनल, इतना बढ़िया बताने वाले आपको नहीं मिलेंगे।
और हाँ, लाइक तो आपके हाथ से निकलेगा निकलेगा, जरूर करेंगे लाइक आप उसको, मुझे पता रोक नहीं पाएंगे आज अपने आप को। और शेयर करना मत भूलना अपने सोशल मीडिया पर। अगला वीडियो फिर से आएगा। हर वीडियो ज़बरदस्त होता है, जानदार होता है, शानदार होता है साथियों। अगले वीडियो में फिर से आपसे मुलाकात करता हूँ, एक नया टॉपिक लेकर आऊँगा, आपकी समस्याओं का समाधान देता हूँ आपको मैं। तब तक के लिए दें आप मुझे इजाज़त। नमस्कार, धन्यवाद, thank you and take care.